तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का अपने YouTube channel Dream India polytechnic study point में। आज का हमारा वीडियो लेक्चर है थर्ड, सॉरी वीडियो लेक्चर आपका कौन सा है, थर्ड है वीडियो लेक्चर और पार्ट है थ्री, ठीक है। और आज आपका जो कि है Transmission subject पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक, पूरा आपका Transmission subject कंप्लीट हो जाएगा। देखिए आपकी एक वीडियो Transmission की एक से डेढ़ घंटे की है, ठीक, एक घंटे की अगर हम मान लें तो एक घंटे में आपको जो कि है आपको पूरे टॉपिक पढ़ाए जा रहे हैं और साथ ही आपको पचास और सौ सौ M C Q type question बताए जा रहे हैं, ठीक। तो उस हिसाब से जो कि है कुछ भी बड़ी वीडियो लेक्चर आपका नहीं है। आपके देखिए तीन वीडियो लेक्चर में आपका पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया और उसी के साथ आपने कितने 300 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन पढ़ लिए हैं, 300 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन। और आज आपकी जो कि हम आपकी इसकी पूरे नोट्स और पीडीएफ इन दोनों को, इन दोनों की आपकी जो पीडीएफ बनाकर आपके telegram channel पर डाल देंगे। तो अगर आप, आप लोगों ने telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले, वहाँ पर हम आपको सारी न्यूज़ देते रहते हैं और आपकी पीडीएफ भी वहाँ पर हम आपको देते रहते हैं। और देखिए आपको एक चीज़ बता दें, आप लोगों के लिए जो सरप्राइज़ था तो वो सरप्राइज़ ये है कि आपका एक टेस्ट होगा, ठीक, आपका यूट्यूब पर ही एक ऑनलाइन टेस्ट लिया जाएगा, लाइव या लाइव या ऑफलाइन बता दिया जाएगा वो चीज़ आपको। उसमें आपको 50 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन मिलेंगे। कितने? 50 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन। 50 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन का जो भी सही आंसर और सबसे जल्दी आंसर देगा सबसे पहले, ठीक है, उसको कितने सौ रुपये पेटीएम और फ़ोनपे में मिलेंगे। पेटीएम या फ़ोनपे में सौ रुपये उसको मिलेंगे, जो भी सही और सबसे पहले आंसर देगा, ठीक है। देखिए हमारा इसमें कोई फ़ायदा नहीं है, वो तो केवल आप लोगों का जो कि है उत्साह बढ़े, ठीक, आप लोगों को आंसर देने की क्वांटिटी बढ़े, ठीक, इसलिए जो कि है वो किया जा रहा है ये। तो देखिए आपको कितने पचास एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन मिलेंगे और इन पचासों का आंसर जो सही देगा उसको सौ रुपये मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग अपने दोस्तों के साथ इस न्यूज़ को शेयर कर दें और आपको कल और परसों में जो कि है कन्फर्म बता दिया जाएगा और दो से तीन दिन बाद, दो से तीन दिन बाद आपका जो कि है टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है। तो देखिए आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएँ हम ये टेस्ट आप लोगों के लिए लें या ना लें। और देखिए आज जो कि है आज हम पढ़ेंगे लेसन फोर और लेसन फाइव। लेसन आपका फोर है पावर फैक्टर और लेसन फाइव है आपका रेवेन्यू एंड एनर्जी लॉस, ठीक है। तो आज और आप हम आपके कितने सौ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे और इसी के साथ आपकी क्या TDEP पूरी कंप्लीट हो जाएगी, TDEP पूरी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। देखिए सबसे पहला हमारा आता है क्या लेसन फोर, जिसका नाम है पावर फैक्टर। देखिए पावर फैक्टर क्या होता है, एक्टिव पावर तथा अपरेंट पावर, एक्टिव पावर तथा अपरेंट पावर के अनुपात को हम कहते हैं क्या, power factor. Apparent power, active power और अपरेंट पावर के अनुपात को हम क्या कहते हैं, पावर फैक्टर। पावर फैक्टर बराबर आपका होता है active power upon apparent power, active power upon क्या, अपरेंट पावर, ठीक है। ठीक, इसके बाद आपका दूसरा पॉइंट आता है पावर फैक्टर श्रेणी परिपथ में। पावर फैक्टर श्रेणी परिपथ में प्रतिरोध आर तथा प्रतिबाधा जेड का अनुपात कितना होता है, पी एफ बराबर आपका होता है P upon Z, P F बराबर आपका होता है क्या, पी अपॉन जेड। इसके बाद तीसरा पॉइंट आपका है पावर फैक्टर में, पावर फैक्टर वोल्टेज सदिश वी तथा धारा सदिश आई के बीच कला या फेस एंगल थीटा का कोण होता है। और आपके पावर फैक्टर को हम लिखते हैं कॉस फाई से, ठीक है। पावर फैक्टर को हम किससे लिखते हैं, कॉस फाई से लिखते हैं।
इसके बाद हम पढ़ेंगे अपना अगला टॉपिक लो पावर फैक्टर। देखिए, आर्थिक दृष्टि से निम्न शक्ति गुणक बहुत हानिकारक होते हैं। प्रायः औद्योगिक क्षेत्रों में इलेक्ट्रिकल पावर सिस्टम से कंबाइंड हाई प्रोडक्टिव लोड के कारण पावर फैक्टर घट जाता है। ठीक, लो पावर फैक्टर के कारण निम्नलिखित होते हैं। आपके जो लो पावर फैक्टर के मुख्य कारक होते हैं वो क्या होते हैं? देखिए, सब स्टेशन पर सब स्टेशन पर प्रमुख ट्रांसफार्मर में मैग्नेटिक या चुंबक करंट लो पावर फैक्टर का कारण होता है। मैग्नेटिक करंट का मान ज़्यादा होने से ट्रांसफार्मर का पावर फैक्टर घट जाता है। ठीक है, तीसरा आपका पॉइंट आता है कि arc lamp, electrical discharge lamp और औद्योगिक हीटिंग भट्टी निम्न पश्चात निम्न पश्चगामी power factor, low lagging power factor का प्रचालित होते हैं। ठीक, तीसरा पॉइंट आपका आता है। तीसरे पॉइंट में हम देखेंगे पावर फैक्टर पावर सिस्टम पर पावर सिस्टम पर लोड निरंतर परिवर्तनशील होता रहता है, मतलब बदलता रहता है, जो कि सुबह और शाम के दौरान हाई और दूसरे समय लो रहता है। ठीक है, इसके बाद हम पढ़ेंगे चौथा पॉइंट कि आपका इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट में इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट को चलाने के लिए औद्योगिक क्षेत्रों में मोटरों के व्यापक प्रयोग के कारण पावर फैक्टर घट जाता है, क्योंकि इंडक्शन मोटर इंडक्शन मोटर भी ट्रांसफार्मर की तरह इंडक्शन के सिद्धांत पर ही कार्य करती है। ठीक, पाँच, इसके बाद आप इसके बाद आपका अगला पॉइंट आता है। अगले पॉइंट में आपसे पूछा है कि पावर फैक्टर को सुधारने की निम्नलिखित विधि है। ठीक, पावर फैक्टर के सुधारने की निम्न विधि होती है उच्च शक्ति गुणक पावर फैक्टर के मोटरों द्वारा, ठीक, इंडक्टेंस मोटर फेस एडवांसर के द्वारा और कैपेसिटेंस बूस्टर के द्वारा और आपके स्टेटिक कैपेसिटर के द्वारा। इन सभी टॉपिक को जो कि है आप लोग पीडीएफ से पढ़ लेना, ठीक। इन सभी टॉपिक को हम आपको पढ़ा नहीं रहे हैं क्योंकि वीडियो जो कि ज़्यादा लंबा हो जाएगा। आज का जो वीडियो है वो आपका छोटा ही रहेगा, ज़्यादा बड़ा आपका वीडियो लेक्चर नहीं बनाया गया है। इसके बाद देखिए हमारा पांचवा लेसन आता है। आपको केवल चौथे लेसन में क्या पढ़ना है, पावर फैक्टर पढ़ना है, लो पावर फैक्टर पढ़ना है और पावर फैक्टर को सुधारने की विधि। इन तीन टॉपिक को आपको केवल चौथे लेसन में पढ़ना है। इसके बाद आता है हमारा पांचवा लेसन। देखिए पांचवें लेसन में हम पढ़ेंगे तकनीकी हानि आपका टेक्निकल लॉसेस के कारण। ठीक, आपका पांचवें लेसन का नाम आप लोग जान ले, revenue and energy loss. Revenue and energy loss आपके पांचवें लेसन का नाम है। इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे तकनीकी हानि। टेक्निकल लॉसेस क्या होते हैं? दो प्रकार के तकनीकी हानि नुकसान होते हैं। आपके टेक्निकल लॉसेस दो प्रकार के होते हैं, एक स्थायी और एक चर तकनीकी या परिवर्तनशील तक हानियाँ। ठीक, स्थायी तकनीकी नुकसान क्या है? वर्तमान के अनुसार निश्चित नुकसान विभिन्न विभिन्न नहीं होते हैं, भिन्न नहीं होते हैं। ये हानि गर्म गर्मी और शोर का रूप ले लेती है और तब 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 तक होती है जब तक एक ट्रांसफार्मर सक्रिय होता है। वितरण नेटवर्क पर एक तकनीकी नुकसान एक बटे चार और एक बटे तीन के बीच निश्चित नुकसान है। एक नेटवर्क पर निश्चित नुकसान निम्न को प्रभावित कर सकता है। ठीक है, इसके बाद देखिए आपके ये हैं सभी आपके कोरोना नुकसान, ठीक, कोरोना लॉस, आपका रिसाव, वर्तमान नुकसान, ओपन आपका सर्किट नुकसान और आपका नियंत्रण तत्व के निरंतर लोड के कारण नुकसान। ठीक, इसके बाद हमको पढ़ना है चर या परिवर्तनशील नुकसान, ठीक, चर या परिवर्तनशील नुकसान क्या है? वितरण लाइनों में, वितरण लाइनों में बिजली की मात्रा के साथ साथ लोड की अधिक मात्रा के द्वारा उप स्टेशन पर, सब स्टेशन पर अधिक प्रभाव पड़ता है, जो कि वर्तमान में एक परसेंट की वृद्धि से नुक्स, अधिक नुकसान की ओर ले जाता है, ठीक। वितरण नेटवर्क पर तकनीकी या भौतिक नुकसान दो बटे तीन और तीन बटे चार के बीच ही होता है, ठीक। इसके बाद आपको पढ़ना है क्या? विद्युत प्रदोष, आपका इलेक्ट्रिकल लॉस, ठीक, या हम इसको कह सकते हैं क्या? इलेक्ट्रिक फॉल्ट। तो विद्युत प्रदोष में हम सबसे पहले पढ़ेंगे आपका प्रदोष, आपका फॉल्ट होता क्या है, इसको हम समझेंगे। किसी विद्युत तंत्र में उत्पन्न होने वाली असामान्य परिस्थिति जिसके कारण विद्युत तंत्र का परिचालन क्षतित अथवा स्थायी रूप से प्रभावित होता है, जिसमें आपका विद्युत तंत्र स्थायी रूप से प्रभावित होता है, उसको हम विद्युत प्रदोष कहते हैं। जिसमें आपका विद्युत तंत्र स्थायी रूप से क्या होता है, प्रभावित होता है, उसको हम क्या कहते हैं, विद्युत प्रदोष कहते हैं। इसके बाद हम इन सभी को पढ़ेंगे। स्थायी प्रदोष क्या होता है? स्थायी प्रदोष होता है आपका परमानेंट फॉल्ट, जो आपका ऐसे प्रदोष जिनके उत्पन्न होने के पश्चात, जिनके उत्पन्न होने के पश्चात विद्युत तंत्र का परिचालन स्थायी रूप से बाधित हो जाता है, मतलब बंद हो जाता है, स्थायी प्रदोष कहलाता है, ठीक है, स्थायी प्रदोष कहलाता है। ये प्रदोष विभिन्न, यह प्रदोष विद्युत तंत्र में स्वयं उत्पन्न नहीं, ठीक है, स्वयं उत्पन्न नहीं होते हैं, किसी दूसरे कारण से उत्पन्न होते हैं। आपके अस्थायी प्रदोष क्या है, ठीक, ऐसे प्रदोष जो क्षणिक समय के लिए विद्युत तंत्र में उत्पन्न होते हैं तथा स्वतः समाप्त हो जाते हैं, स्थायी अस्थायी प्रदोष कहलाते हैं। हमने आपको ये सभी कल के वीडियो लेक्चर में पढ़ा चुके हैं, आप लोग याद करें, ठीक। सममित प्रदोष क्या होता है? सममित प्रदोष यह वह प्रदोष होते हैं जिनकी उपस्थिति में लाइन के तीनों चालकों में बहने वाली धारा का मान समान हो जाता है, ठीक। जब आपकी लाइन में तीनों लाइनों की जो धारा आपकी बह रही है उसका मान समान हो जाएगा तो हम उसको कहेंगे क्या, सममित प्रदोष। असममित प्रदोष क्या होता है? असममित वह प्रदोष होता है जो जिसमें उपस्थित में उपस्थिति में लाइनों के तीनों चालकों में बहने वाली धारा का मान असमान हो जाता है। देखिए, जब आपके लाइन के तीनों चालकों की में बहने वाली धारा का मान जब आपका समान हो जाएगा तो आपका समप्रदोष, सममित प्रदोष, और आप जब आपका असमान हो जाएगा वही मान तो आपका वो हो जाएगा असममित प्रदोष, ठीक है। इसके बाद हमको पढ़ना है खुला परिपथ प्रदोष क्या होता है। विद्युत तंत्र में किसी भी चालक के संयोजन के खुलने अथवा चालक के टूटने के कारण उत्पन्न प्रदोष को हम क्या कहते हैं, खुला परिपथ प्रदोष कहते हैं। इसके बाद आता है आपका लघु प्रदोष क्या होता है। किसी विद्युत तंत्र में, किसी विद्युत तंत्र में दो चालक, दो कंडक्टर के आपस में जुड़ने के कारण जो प्रदोष उत्पन्न होता है उसको, उसको हम क्या कहते हैं, लघु परिपथ इस, इस आपका प्रदोष, शॉर्ट सर्किट आपका फॉल्ट। ये हम आपको कल बता चुके हैं इन सभी के बारे में। आपका इलेक्ट्रिक फॉल्ट क्या होता है, किसी विद्युत तंत्र में लाइन, किसी विद्युत तंत्र में लाइन चालक का भू भूमि से मतलब छिल जाना, तो आपका जब क्या कहलाता है, इलेक्ट्रिक प्रदोष कहलाता है। हम आपको ये सभी आपको जो कि है कल के वीडियो लेक्चर में बता चुके हैं, वो आज एक केवल आपका एक रिवीजन तरह से हो रहा है, ठीक। इससे आपका क्या है, भूक्षरण प्रदोष। भूक्षरण प्रदोष क्या होता है? किसी विद्युत तंत्र में चालक के ऊपर ले चा, चालक के ऊपर लगे विद्युत रोधक आपका जो इंडक्टर, ठीक, के आंशिक रूप से खराब हो जाने के कारण जो आपका प्रदोष उत्पन्न होता है उसको हम कहते हैं भूभरण भूक्षरण प्रदोष, ठीक है। जब आपके ऊपर का जो आपका मटेरियल लगा होता है आपके चालक के ऊपर, तार के ऊपर, जब वो हट जाता है तो उसको हम कहते हैं भूक्षरण प्रदोष, ठीक है। सम्मिश्र सम्मिश्र प्रदोष क्या कहलाता है? सम्मिश्र प्रदोष असमान प्रदोष का वह एक भाग है, ठीक। असममित प्रदोष में दो या दो से अधिक प्रकार के प्रदोष एक ही विद्युत तंत्र में समान समय में उत्पन्न होते हैं। तो देखिए आपका चौथा और पांचवा लेसन में जो कि आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके थे वो केवल इतने ही थे। देखिए तो आपका चौथा और पांचवा लेसन जो कि है वो खत्म हो चुका है, ठीक। अब हम पढ़ेंगे एक्टिव पावर तथा अपेरेंट पावर, ठीक। आपके अब हम पढ़ेंगे एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन, कितने सौ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन का रिवीजन कराया जाएगा आपको अब, ठीक है। पहला आपका आता है एक्टिव पावर तथा अपेरेंट पावर के अनुपात को हम क्या कहते हैं? पावर फैक्टर कहते हैं। पावर फैक्टर बराबर आपका होता है active power upon apparent power. देखिए अगर आप पूरा वीडियो लेक्चर देखते हैं तो आपको फ़ायदा हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही, ठीक। हंड्रेड परसेंट आपको जो कि ये फ़ायदा मिलेगा ही। आप लोग इस चीज़ से निष्फिक्र रहें कि आपने एक घंटा देखी वीडियो आपको कुछ फ़ायदा ना मिले, तो ऐसा हो ही नहीं सकता है। आपको फ़ायदा जो कि ये मिलेगा। और ये चीज़ें जो आपकी transmission and distribution of electrical power की आप जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं ये आपको आगे तक काम में आने वाले हैं। जो आपकी जेई वगैरह की परीक्षा होगी तो उसमें भी जो टेक्निकल आपके सब्जेक्ट होते हैं उनमें आपका टेक Transmission है, ठीक। और यही सब क्वेश्चन जो कि आपसे पूछे जाते हैं। एक्टिव पावर तथा अपेरेंट पावर, ठीक, के अनुपात को हम क्या कहते हैं? पावर फैक्टर कहते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपका आता है पावर फैक्टर को किस व्यक्त किससे व्यक्त किया जाता है? तो हमने आपको बता दिया था कॉस फाई से, ठीक। कॉस फाई आपका बराबर होता है वास्तविक शक्ति अपॉन आभासी शक्ति बराबर K W upon K V A. P बराबर आपका होता है वी आई कॉस थीटा, ठीक। पी पी बराबर आपका होता है वी आई कॉस फाई। इसके बाद देखिए तीसरा आपका क्वेश्चन आता है कि शक्ति गुणक का भार किस पर निर्भर करता है? तो आपके शक्ति गुणक का भार निर्भर करता है परिपथ के गुणों पर, परिपथ के गुणों पर। चौथे नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि परिणामित्रों का परिणामित्रों का प्रयोग कब करना चाहिए? पूर्ण भार पर। आपका कितना? पूर्ण भार पर। पांचवें नंबर के क्वेश्चन में देखिए आपसे पूछा है, पांचवें नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि प्रेरणा मोटर प्रेरणा मोटर का परिचालन किस भार पर करना चाहिए? तो देखिए पूर्ण भार पर। किस पर? पूर्ण भार पर। छठवें नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि विद्युत संचरण दक्षता तथा विद्युत दक्षता का मान क्यों घट जाता है? विद्युत संचरण दक्षता तथा विद्युत दक्षता का मान क्यों घट जाता है? पावर फैक्टर बराबर आई स्क्वायर आर लॉसेस ज़्यादा होने के कारण, ठीक है। इसके बाद सातवें नंबर का आपका आता है कि स्थिर के डब्ल्यू, स्थिर के डब्ल्यू पर शक्ति गुणक के घटने से शक्ति गुणक के घटने से के वी ए के वी ए का मान क्या हो जाता है, बढ़ता है, ठीक। आपका किलोवाट एम्पियर का मान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है जब आपका के डब्ल्यू घट जाता है। तो स्थिर भार, स्थिर के वी ए पर शक्ति गुणक के घटने से के डब्ल्यू का मान क्या हो जाता है, किलोवाट का मान क्या होता है, घटता है आपका, ठीक। जब आपका ये वाला मान बढ़ेगा और ये वाला घटेगा तब आपका ये वाला मान क्या होगा, घट जाएगा आपका, ठीक। इसके बाद आपका नौवें नंबर का क्वेश्चन आएगा। नौवें नंबर में आपसे पूछा है कि शक्ति गुणक, शक्ति गुणांक पर आई स्क्वायर आर लॉसेस अधिक होने के कारण किसका मान घट जाता है। तो विद्युत संचरण और विद्युत दक्षता, इन दोनों का मान जो कि है वो घट जाता है जब आपका आई स्क्वायर आर लॉसेस अधिक होता है, ठीक है। दसवें नंबर में आपसे पूछा है कि शक्ति गुणक, शक्ति गुणक पर आई का मान बढ़ने से संचरण तथा वितरण आपका ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लाइनों में वोल्टता पाथ, वोल्टता पाथ का मान क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, घट जाता है, जीरो हो जाता है या सभी, तो आपका बढ़ जाता है। ग्यारहवें नंबर में आपका आता है कि औद्योगिक तापमान भट्टी निम्न शक्ति गुणक डैश पर कार्य करती है, पश्चगामी पर, ठीक, किस पर, पश्चगामी पर कार्य करती है। बारहवें नंबर में आपसे पूछा है कि स्थिर किलोवाट एम्पियर पर शक्ति गुणक घटने से किलोवाट के, किलोवाट के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो आपका घट जाता है। ये आपका वही पहले वाला क्वेश्चन रिपीट कर दिया गया है, ठीक। किलोवाट एम्पियर क्या है आपका, के वी ए है, के वी ए किलोवाट एम्पियर, ठीक है। तेरह नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि उच्च शक्ति, उच्च शक्ति गुणांक के मोटर कौन से हैं, उच्च शक्ति गुणक के मोटर कौन से हैं आपके, देखिए तुल्यकाली शक्ति, सरागे मोटर, ठीक, और आपके प्रतिपूर्ण प्रेरक मोटर, तो ये सब की आपकी क्या है, उच्च शक्ति गुणक के मोटर हैं आपकी ये सभी, ठीक है। इसके बाद आपका आता है अगला क्वेश्चन चौदह नंबर का कि किसको लाइन, किसको लाइन श्रेणी में योजित, किसको लाइन श्रेणी में योजित करके आपका क्या गुणक को सुधारा जा सकता है, तो आपके संधारित बूस्टर को, संधारित बूस्टर को हम क्या करते हैं, योजित करके आपके किसी भी लाइन के श्रेणी को सुधार सकते हैं। पंद्रह नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि निम्न शक्ति गुणक पर धारा का मान, निम्न शक्ति गुणक पर धारा का मान बढ़ने से लाइनों में कौन सी हानियाँ बढ़ जाती है, तो आई स्क्वायर आर लॉसेस आपके बढ़ जाते हैं, ठीक है। सोलह नंबर का आपका पूछा है कि औद्योगिक तापमान, औद्योगिक तापमान भट्टी किस शक्ति गुणक पश्चगामी पर कार्य करती है, तो आपकी निम्न पर, ठीक है। सप्लाई आवृत्ति किस अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, तो एफ से, सप्लाई आवृत्ति को हम एफ से प्रदर्शित करते हैं। अठारह नंबर में आपसे पूछा कि शक्ति गुणक को किस अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, तो आपके किससे, कॉस फाई से, शक्ति गुणक को हम किससे, कॉस फाई से प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद आपका उन्नीस नंबर का क्वेश्चन आता है कि संधारित्र की क्षमता का सूत्र क्या होता है। संधारित्र की क्षमता का आपका सूत्र जो कि है वो क्या होता है, आर बराबर आपका सी बराबर one upon W square L, ठीक है। बीस नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि स्थिर किलोवाट के डब्ल्यू पर शक्ति गुणक के घटने से किलोवाट एम्पियर के वी ए के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो आपका बढ़ता है। ये दोनों आपको किलोवाट एम्पियर और इन दोनों के बारे में जो कि अच्छे से पढ़ना है, ये हम जो क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है।
ठीक है। 21 नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि त्रिफेजी संतुलित, त्रिफेजी संतुलित प्रणाली में भार धारा को किस सूत्र द्वारा लिखा जाता है? तो देखिए आपको बता दें कि आई अपॉन एल बराबर आई आपका बेस में क्या है, एल है, बराबर आपका है W upon under root three V cos phi, ठीक है। बाईस नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि स्थैतिक संधारित्र के द्वारा संधारित्र को मशीन बस सप्लाई के किस क्रम में संयोजित करते हैं? तो समांतर क्रम में संयोजित करते हैं। तेईस नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि त्रिकला तंत्रों में, त्रिकला तंत्रों में भार के पश्चात पार्श्व, ठीक, भार के पार्श्व में स्थैतिक संधारित्र को संयोजित की कौन सी पद्धति संभव है? कौन सी पद्धति संभव है? तो ये डेल्टा पद्धति भी और स्टार पद्धति, दोनों पद्धति जो कि इसमें संभव होती हैं, ठीक है। देखिए अब आता है आपका चौबीस नंबर का क्वेश्चन कि शक्ति गुणक, शक्ति गुणक उन्नयन मतलब सुधारने, आपका इम्प्रूवमेंट करने से क्या लाभ होता है? शक्ति गुणक आपके पावर फैक्टर को सुधारने से क्या लाभ होता है? लाइन चालकों की क्षमता बढ़ जाती है, मोटरों की दक्षता एवं क्षमता अधिक हो जाती है, आपके परिणामित्रों की दक्षता से अधिक हो जाती है, ठीक। तो ये सभी जो कि इसका आंसर होगा। इसके बाद आता है आपका 25 नंबर का क्वेश्चन। देखिए 25 नंबर के क्वेश्चन में आपसे कहा है कि स्थैतिक संधारित्रों, स्थैतिक संधारित्रों विधि के लाभ बताइए। तो ये सभी हैं, ठीक। नगण्य शक्ति होने पर कार्य करते हैं, ठीक, अधिक विश्वसनीय होते हैं और आपके दीर्घायु होते हैं, मतलब आपके लंबे समय तक ये जो कि है वो चलते हैं। 26 नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि निम्न शक्ति गुणक का प्रभाव किस पर पड़ता है? आपके देखिए दक्षता धारा पर, दक्षता पर, धारा पर, वोल्टता पात पर, आपके विद्युत नियमन पर। तो ये सभी इसका आंसर होगा। एस वी सी का full form, S V C का फुल फॉर्म क्या होता है? स्टैटिक वार आपका कंप्रेस, स्टैटिक बार कंप्रेसिटर, ठीक, compensator, static var compensator, static var compensator, ठीक। 28 नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि चल लागत, चल लागत आपका रनिंग कॉस्ट क्या होती है? आई स्क्वायर आर लॉसेस की पावर लॉस, आपका मेंटेनेंस लागत, तो ये दोनों आपकी जो कि है वो रनिंग कॉस्ट होती हैं। 29 नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि पृथ्वी की प्रतिरोधकता, पृथ्वी की प्रतिरोधकता अत्यधिक तेजी से बढ़ती है जब आपकी आर्द्रता, आर्द्रता क्या हो जाती है आपकी 20% से कम हो जाती है, तब आपकी पृथ्वी की प्रतिरोधकता जो कि है तेजी से बढ़ती है। एक पावर परिपथ में कितने निगर्त, कितने निगर्त स्वीकृत हैं आपके, कितने निगर्त स्वीकृत हैं? 10 पॉइंट या आपके 2 पॉइंट, तो आपका इसका आंसर आएगा क्या, 2 पॉइंट आएगा। बड़े शक्ति संयोजन के लिए भू संपर्कन प्रतिरोध का मान क्या होता है? तो 0.5 ओम होता है, ठीक है। 32 नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि maximum ball, maximum value of power factor कितना होता है? तो एक होता है। Maximum value of power factor कितना होता है आपका, एक होता है। और देखिए अगर आप लोग चाहते हैं जो कि आपका 50 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन का टेस्ट हो और आप लोगों को जो कि इनाम मिले, तो आप सभी लोग इसको मिलकर एक बार वीडियो को लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें और अपने दोस्तों को भी बताएं कि वो भी पढ़ाई के साथ साथ जो कि है थोड़ी बहुत जो कि इनकम कर सकते हैं, ठीक है।
थर्टी फोर नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि power distribution power distribution system में नॉन टेक्निकल लॉसेस कितने होते हैं, कितने परसेंट होते हैं? आपके सोलह दशमलव छः परसेंट, सोलह दशमलव कितने छः परसेंट। थर्टी फाइव नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि पावर Transmission एंड distribution में कितने परसेंटेज टेक्निकल लॉसेस होते हैं, तो आपके बाईस दशमलव पाँच परसेंट, ठीक। थर्टी सिक्स नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि पावर जनरेटर, पावर जनरेटर में कौन सा मोटर यूज करते हैं हम? देखिए three phase synchronous generator, three phase synchronous generator use करते हैं। रिएक्टिव पावर को की यूनिट कितनी होती है? K V A R, K V A R. Active power को हम कहते हैं क्या? आई कॉस थीटा। और देखिए एक्टिव पावर को हम क्या कहते हैं? आई कॉस थीटा, ठीक। थर्टी नाइन नंबर का आपका क्वेश्चन है कि एक्टिव पावर की यूनिट कितनी होती है? एक्टिव पावर की आपकी यूनिट होती है, हम आपको पहले बता चुके हैं, के वी और आपका कितना के वी ए, के डब किलो वाट और किलो वाट एम्पियर, जी आपकी होती है एक्टिव पावर की यूनिट, ठीक है। रिएक्टिव पावर क्या होता है? आई आई साइन थीटा। यदि लोड करंट बढ़ जाता है तो और आपका पावर फैक्टर की वैल्यू कितनी हो जाती है? आपकी पावर फैक्टर की वैल्यू कम हो जाती है, ठीक है। फोर्टी टू नंबर का आपका क्वेश्चन है कि लोड करंट पावर फैक्टर के बीच रिलेशन होता है, व्युत्क्रमानुपाती का आपका रिलेशन होता है, ठीक। रेजिस्टिव लोड के केस में पावर फैक्टर होता है कैसा? यूनिटी होती है। आपके पावर फैक्टर कैसा होता है? यूनिटी। फोर्टी फोर नंबर का आपका क्वेश्चन है कि इंडक्टिव, इंडक्टिव लोड के केस में वोल्टेज करंट से करता है क्या? लीडिंग। आपके क्या करता है? लीडिंग करता है। ट्रांसफार्मर की एफिशिएंसी कितनी होती है? नाइन्टी से आपकी नाइन्टी एट, नाइन्टी से नाइन्टी एट, नाइन्टी से नाइन्टी एट। कौन सा मोटर एसी व डीसी दोनों पर कार्य करता है? तो आपका यूनिवर्सल जो मोटर होता है वो आपका एसी और डीसी दोनों पर ही काम करता है। इसके बाद आपका क्वेश्चन आता है फोर्टी सेवन नंबर का, ट्रांसफार्मर में कॉपर लॉस किन लोड पर सबसे कम होते हैं? तो आपके रेजिस्टिव लोड पर आपके कॉपर लॉस जो कि है ट्रांसफार्मर में सबसे कम होता है। ट्रांसफार्मर में कॉपर लॉस किस लोड पर सबसे ज़्यादा होता है? तो आपके रेजिस्टिव लोड पर, सॉरी सॉरी रेजिस्टिव लोड नहीं, कैपेसिटिव लोड पर, कैपेसिटिव लोड पर आपका ट्रांसफार्मर में कॉपर लॉस ज़्यादा होता है और आपका रेजिस्टिव लोड पर आपका कॉपर लॉस कम होता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं फोर्टी नाइन नंबर के क्वेश्चन की कि ट्रांसफार्मर की कोर बनी होती है, किसकी बनी होती है? सिलिकॉन स्टील की, सिलिकॉन स्टील की। इसके बारे में हमने आपको अच्छे से पढ़ाया था, ठीक है। ट्रांसफार्मर, प्राइमरी ट्रांसफार्मर में ट्रांसफार्मर कौन सा यूज करते हैं हम? स्टेप अप ट्रांसफार्मर यूज करते हैं, ठीक। और हमने आपको जो सिंगल लाइन डायग्राम बताया था वो आपको जरूर से याद करना ही है, चाहे आप जैसे याद करें उसको आप जरूर से याद करेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है आपका फिफ्टी वन नंबर का क्वेश्चन, मतलब कि पहली नंबर का, कि विद्युत प्रदोष इलेक्ट्रिकल फॉल्ट या आपका लॉस कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्थायी और एक होता है अस्थायी प्रदोष। अब इसमें आपको पांचवें लेसन के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने को मिलेंगे, ठीक है। दूसरा नंबर का आपका आता है कि ऐसे प्रदोष जिनमें उत्पन्न होने वाले, जिनमें उत्पन्न होने के बाद विद्युत तंत्र का प्रचालन स्थायी रूप से बाधित होता है, स्थायी प्रदोष आपका कहलाता है। ऐसे प्रदोष जो कि क्षणिक समय के लिए विद्युत तंत्र में उत्पन्न होते हैं, ऐसे प्रदोष या ऐसे फॉल्ट जो आपकी इलेक्ट्रिकल लाइन में या आपके आपके विद्युत तंत्र में कुछ क्षण भर के लिए, थोड़ी देर के लिए आपके आते हैं, उनको हम कहते हैं अस्थायी प्रदोष, और जो हमेशा के लिए आते हैं उनको क्या कहते हैं हम? स्थायी प्रदोष। तकनीकी हानि के मुख्य कारण को बताइए। देखिए, लंबी विद्युत लाइनें, विद्युत लाइनों के कंडक्टर पर अपर्याप्त आकार, ठीक है, तीन चरण लोड, आपका थ्री फेस लोड, ठीक है। इसके बाद आपका भार केंद्रों से दूर विद्युत ट्रांसफार्मर की स्थापना। तो आपकी ये सभी जो कि इसका आंसर होगा। इसके बाद हमारा आता है अकेले नंबर का क्वेश्चन, पाँचवें नंबर का। पाँचवें नंबर में आपसे पूछा है कि गैर तकनीकी हानि के मुख्य रूप, मुख्य कारक क्या है। आपकी गैर तकनीकी हानि के मुख्य कारण है क्या है? आपके सभी हैं, कन, आपके कनेक्शन प्रबंध, आपका मीटर रीडिंग और आपकी बिलिंग, ये सभी आपके क्या हैं? गैर तकनीकी हानि के मुख्य कारण हैं। छठवां आपका आता है कि विद्युत की विद्युत की दक्षता प्राप्त करने के सूत्र को लिखिए। विद्युत ऊर्जा को दक्षता, विद्युत ऊर्जा की दक्षता क्या है? Output upon input into hundred, output upon input into hundred. सातवें नंबर पे आपका आता है कि जिसकी उपस्थिति में, जिसकी उपस्थिति में लाइनों के तीनों चालकों में बहने वाली धारा का मान समान होता है, स्थायी, अस्थायी या आपका सममित, तो आपके सममित कहलाता है, ठीक है। और देखिए आपको एक बार बता दें, आपके जो टेस्ट होना है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको एक अलग से वीडियो लेक्चर बनाकर दी जाएगी, ठीक है। जो भी आपका टेस्ट होना है जिसमें आपको इनाम मिलेगी उसकी जानकारी आपको एक अलग से वीडियो लेक्चर बना के दी जाएगी। तो इसके बाद या आपका एक या दो दिन में जो वीडियो लेक्चर आएगा, ठीक, उसको आप लोग ज़रूर से देख लेना, उसमें आपको सारे नियम समझा दिए जाएंगे और साथ ही आपको बता दिया जाएगा कि आपको आंसर कैसे देना है और आपके पास जो कि हम पेमेंट आपको कैसे करेंगे, ठीक है। किसकी उपस्थिति में लाइनों के तीनों चालकों में बहने वाली धारा का मान असमान हो जाता है, तो आपका सममित प्रदोष कहलाता है। नौवें नंबर पर आपका आता है कि विद्युत तंत्र में किसी भी चालक के संयोजन के, किसी भी चालक के संयोजन के खुलने वाले, खुलने अथवा चालकों के टूटने के कारण उत्पन्न हुए दोष को क्या कहते हैं? तो खुला परिपथ प्रदोष हम कहते हैं। दसवें नंबर पर आपका आता है, दसवें नंबर में हमसे पूछा है कि किसी विद्युत तंत्र में दो चालकों के आपस में जुड़ने के कारण क्या उत्पन्न होता है? लघु परिपथ प्रदोष। किसी चालक, किसी विद्युत तंत्र में लाइन चालक का भू, आपका भूमि अर्थ फॉल्ट से क्या कहलाता है? आपका अर्थ फॉल्ट, आपका अर्थ प्रदोष कहलाता है। अगर किसी भी चालक आपका धरती से छिल जाता है तो आपका अर्थ फॉल्ट हो जाता है, ठीक है। किसी विद्युत तंत्र में चालक के ऊपर लगे विद्युत आपका जो इंसुलेटर लगा है अगर वो हट जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं? भू क्षरण प्रदोष कहते हैं। देखिए आपको सभी जो कि टॉपिक हम आपको डिटेल से पढ़ा चुके हैं एक बार, ठीक, और इन सब की पीडीएफ आपको दे देंगे हम आप आज। वाणिज्यिक हानि का उदाहरण क्या है? वाणिज्यिक हानि का उदाहरण क्या है? बी और सी, बी और सी आपका विद्युत ऊर्जा की खपत में त्रुटि और आपके मीटर रीडिंग में त्रुटि, ठीक है। देखिए इसके बाद आपका आता है अगला टॉपिक कि उच्च प्रतिबाधा, उच्च प्रतिबाधा दोष का क्या कारण है। आपका देखिए पेड़ों को छूना, लटाएं आपका प, और पक्षियों का घोंसला, तो आपके क्या है? उच्च प्रतिरोध दोष का कारण है, ठीक है। पंद्रह नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि गैर तकनीकी और व्यवस्था गैर तकनीकी और व्यावसायिक से कौन सी हानि होती है? तो आपकी वाणिज्यिक हानि इससे होती है, ठीक है। सत्रह नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि सही संग्रह क्षमता को किस सूत्र से लिखते हैं? तो आपकी संग्रह क्षमता का सूत्र होता है आपका एकत्रित धन इंटू हंड्रेड अपॉन बिल की राशि, एकत्रित धन अपॉन एकत्रित धन इंटू हंड्रेड अपॉन बिल की राशि। अठारह नंबर का आपका आता है कि शक्ति क्षय को किसके द्वारा प्रदर्शित किया जाता है? I square R, I square R के द्वारा हम जो कि है शक्ति को प्रदर्शित करते हैं। उन्नीस नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि शक्ति क्षय को, शक्ति क्षय को इंटीग्रेट करने के लिए प्राप्त होता है, इंटीग्रेट करने से, करने पर क्या प्राप्त होता है? ऊर्जा क्षय हमको प्राप्त होती है। सप्लाई आवृत्ति को किस अक्षर से प्रदर्शित करते हैं? एफ से प्रदर्शित करते हैं। स्टैंड्स के कारण क्षय बहु स्टैंड करना आपका क्या कहलाता है? All A C S R A A C आपका ए ए ए, ठीक है, ये सभी आपके कहलाते हैं। बाईस नंबर का आपका क्वेश्चन आता है क्या? ऊर्जा लेख, ऊर्जा लेख प्रणाली, ऊर्जा लेख प्रणाली की कमी के कारण बताओ। ऊर्जा लेख प्रणाली की कमी के कारण क्या है? आपके देखिए एंड मीटर्स में त्रुटि, सी टी एस में त्रुटि आपके, और देखिए पी टी एस में त्रुटि, तो आपके ये सभी जो कि इसका आंसर हो जाएगा। मीटर और मीटरिंग सिस्टम की अनिश्चित, अनुचित स्थायी, अनुचित स्थापना से कौन सी हानियां या दोष उत्पन्न होते हैं? तो मीटर के बाईपास होने के छः, मीटर के क्या बाईपास होने के छः। इसके बाद हम देखिए चौबीस नंबर के क्वेश्चन में पढ़ते हैं कि बिलिंग दक्षता के सूत्र को बताइए। बिलिंग दक्षता का आपका सूत्र क्या होता है? इनमें से आपके बिलिंग दक्षता का सूत्र होता है बिल की कुल इकाई, बिल की कुल इकाई के डब्ल्यू एच अपॉन कुल यूनिट, ठीक है। संग्रह दक्षता क्या होता है? राजस्व एकत्र एवं बिलिंग की कई राशि, बिल की कई राशि। बिलिंग दक्षता क्या होता है? कुल इकाई बिक्री, कुल इकाई बिक्री अपॉन बिल के डब्ल्यू एच और आपका क्या है किलोवाट हावर लिखा हुआ है, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? किलोवाट हावर। कुल निवर्स आपका के डब्ल्यू एच में। सत्ताईस नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि इन हानियों में योगदान करने वाले एक कार, एक कारक निम्न है, कौन से हैं? क्षरण धारा, क्षरण धारा आपका है। अट्ठाईस नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि विद्युत उपकरण में उपयोग आने वाले आपके कौन से उपकरण होते हैं, कौन से उपकरण उपयोग में आते हैं आपके विद्युत केंद्र में, उपकरण, उप, विद्युत उपकेंद्र में, बसबार, फ्यूज और रक्षण रिले, ठीक है। तो ये सभी जो कि आपके उपकरण काम में आते हैं। उनतीस नंबर का आपका आता है कि सेक झोल की गणना का सही सूत्र, आपको हम बता चुके हैं सेक की गणना का सूत्र क्या होता है, एस बराबर W L square upon eighty. कार्यकारी तंत्र, कार्यकारी तन्य बल का सही सूत्र क्या होता है? टी अपॉन टी बेस में बी एस इंटू एफ, के आपका टी बेस में बी एस इंटू एफ, ये लिखा हुआ है, ठीक है। आपका टी बेस में बी अपॉन आपका एस इंटू एफ, ठीक है। तो ये आपका होता है किसका? कार्यकारी तन्य बल का सूत्र। एक ड्रम लगभग कितने किलोमीटर लंबा तार रखता है? तो आपका पाँच किलोमीटर लंबा तार रखता है एक ड्रम आपका।
वितरण की रचना में मुख्यतः किस पर विचार किया जाता है? तो वोल्टेज ड्रॉप पर विचार किया जाता है। फीडर बनाते समय मुख्य रूप से किसका ध्यान रखा जाता है? तो आपके देखिए करंट कैरिंग कैपेसिटी का ध्यान रखा जाता है अब जब आपका फीडर को बनाया जाता है। थर्टी फोर नंबर के क्वेश्चन में आता है कि भारत में प्रयोग किए जाने वाले अधिकतम Transmission वोल्टेज स्तर क्या होता है? आपका सात सौ सात सौ पैंसठ किलो वाट सात सौ पैंसठ किलो वाट लाइनों के अंतिम सिरों पर कौन सा हम जो कि है इंसुलेट लगाते हैं इंसुलेटर। आपका देखिए साइकिल टाइप इंसुलेटर का प्रयोग हम लाइन के सबसे एंड में करते हैं, ठीक है, बता चुके हैं हम आपको डिटेल से। थर्टी सिक्स नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि रबड़ का परावैद्युत सामर्थ्य लगभग कितना होता है? तो तीस किलोवाट प्रति मिलीमीटर, ठीक, तीस किलोवाट प्रति एम एम। थर्टी सेवन नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि निम्न में से कौन सा मानक संचरण वोल्टेज नहीं है? दो सौ बाईस किलोवाट, दो सौ बाईस किलोवाट। थर्टी एट नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि तांबे की तुलना में, तांबे की तुलना में एल्यूमिनियम की चालकता क्या होती है? तांबे की तुलना में एल्यूमिनियम की चालकता होती है zero point six percent, zero point six percent. Thirty nine number का आपका क्वेश्चन आता है कि विद्युत हानि कौन सी लागत से आती है? विद्युत हानि कौन सी लागत से आती है? चल लागत से आपकी विद्युत हानि आती है। चालक में चालक के परिच्छेद को किस अक्षर से लिखते हैं? तो आपके चालक के परिच्छेद को हम लिखते हैं ए अक्षर से, ठीक है। भूमि में खम्भे का, भूमि में खम्भे का कितना भाग दबाया जाता है? भूमि में खम्भे का कितना, एक बटे छः भाग आपका जो कि है वो दबाया जाता है खम्भे का, ठीक। विद्युत संचरण, विद्युत संचरण की सिरोपड़ी लाइनों में किसका प्रयोग किया जाता है? तो इस स्तंभों का प्रयोग किया जाता है विद्युत संचरण की, आपकी जो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन है, Transmission लाइन होती है उन सभी में। लो टेंशन, लो टेंशन भूमिगत केबल कितने वोल्ट तक कार्य करती है? तो आपके कितने, एक हज़ार के बी, एक हज़ार के बी, ठीक, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद आता है आपका फोर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन, 650 वोल्ट तक, 650 वोल्ट तक वाली लाइन हेतु अनुमन्य, अनुमन्य अंतराल सबसे नीचे के चालक तथा भूमिगत के बीच कितने का अंतराल होता है आपका? 19 का अंतर होता है। कितने का? 19 का अंतर होता है। 45 नंबर का क्वेश्चन आता है कि आपके भविष्य में लाइनों के आगे लगा बढ़ बढ़ाने के लिए, ठीक, उसके ऊपर क्या लगाया जाएगा? जंपर का प्रयोग किया जाएगा। इसके पहले वाले वीडियो लेक्चर में आपको बता चुके हैं। 46 नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित वोल्टता, निम्नलिखित वोल्टता लाइन, निम्नलिखित वोल्टता लाइन अगर नंगी या खुली होती है तो उस पर, ठीक, उसे भूमि से, भूमि तल से किस ऊंचाई पर रखा जाता है? अगर आपकी भूमिगत लाइन है, ऊपर से जो आपकी स्रोपणी लाइन गई है, अगर उनके ऊपर कोई भी इंसुलेटर नहीं चढ़ा है तो उसको भूमि से 4.572 मीटर ऊपर रखा जाता है। 47 नंबर में पूछा है कि ट्रांसफार्मर की कोर किसकी बनी होती है? ट्रांसफार्मर की कोर बनी होती है आपकी सिलिकॉन स्टील की, सभी लोगों को पता है, ठीक है। आपकी प्राइमरी ट्रांसफार्मर में ट्रांस प्राइमरी Transmission में ट्रांसफार्मर कौन सा लगा होता है? प्राइमरी Transmission में आपका स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगा होता है, ठीक। और बाकी के तीनों में कौन सा लगा होता है सभी लोग बताएंगे।
सभी लोग कमेंट में बताएंगे आपकी प्राइमरी, आपकी जो आपकी सेकेंडरी Transmission distribution होती हैं, इन सभी तीनों में आपका कौन सा ट्रांसफार्मर लगा होता है, ठीक है। 49 नंबर का आपका क्वेश्चन आता है कि वह चालक तार या छड़ जिसमें अनेक संयोजन किए जाते हैं, ठीक, वो आपका क्या कहलाता है, बसबार कहलाता है। फो एच एस एल पर H L H S L प्ररूपी केबल कितने किलोवाट तक उपयोग की जाती है? तो देखिए आपको बता दें 66,000, ठीक, कितना आंसर इसका 66,000। इसी के साथ आज आपका वीडियो लेक्चर जो कि समाप्त होता हुआ, देखिए हमने आपको 100 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन का रिवीजन करा दिया है, ठीक है। आप लोग वीडियो को ज़रूर से देखें, ये ना सोचें कि वीडियो को नहीं देखें, हम तो पढ़ चुके हैं या कुछ भी। देखिए एक घंटा निकालने में, आध घंटा निकालने में आप लोगों का कुछ जो कि है बहुत समय नहीं जा रहा है, ठीक है। और आप लोगों को जो कि कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने को मिलता ही है। सौ एम सी क्यू टाइप क्वेश्चन का अगर आप रिविजन करते हैं और ये सब्जेक्ट आपके ऐसे हैं जो आपके आगे तक काम में आएंगे, तो जब आप आगे जाकर जेई वगैरह की आप तैयारी करेंगे तो उसमें आप लोगों को ज़्यादा परेशानी नहीं होगी अगर आप सभी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन अच्छे से पढ़ते हैं तो। और हमने आपको बताया कि आपके 50 एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन का टेस्ट होगा Transmission का, ठीक, उसमें आपके थोड़े जो कि है नए क्वेश्चन भी रखे जाएंगे। और जो आपका फर्स्ट आएगा उसको मिलेंगे कितने, 100 रुपये। आपके जो फर्स्ट आएगा उसको 100 रुपये मिलेंगे पेटीएम और फ़ोनपे किसी के भी माध्यम से, ठीक है। तो चलिए अब आपका कल या परसों में जो कि है टेस्ट लिया जाएगा तो आपको बता दिया जाएगा, अलग से वीडियो लेक्चर आएगा, एक अगल अलग से आपका वीडियो आएगा, उसमें आपको सारे रूल्स, आपको हर चीज़ एक एक चीज़ समझा दी जाएगी। उसके बाद जो कि आपका टेस्ट लिया जाएगा। चलिए तो मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में। नमस्ते। वीडियो को सभी लोग शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों के साथ, और ज़्यादा से ज़्यादा जो कि है लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का लाभ मिल सके और वो भी आसानी से पास हो सकें। तो नमस्ते, मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में।